Zee entertainment company के अंदर अगर आपको दो की एसेट्स की मैं बात करूँ, जो कि है जी म्यूज़िक और जी स्टूडियोज़, तो शायद आप हैरान हो जाएँगे ये किस लेवल की कंपनीज हैं इस कंपनी के अंदर जो घुसी हुई हैं। नंबर वन कंपनी हमारी है जी म्यूज़िक। कंपनी के यूट्यूब सब्सक्राइबर्स हैं मोर देन 142 मिलियन और पिछले एक क्वार्टर के उनके यूट्यूब व्यूज थे मोर देन 45 बिलियन के। ये इंडिया का one of the top five YouTube channels में से एक आता है चैनल और इसका जो लेवल बिजनेस का वो है कंटेंट क्रिएशन के अंदर एक ऐसा काम है कि एक बार ही आपका गाना सॉन्ग जो भी है आपका क्रिएट अगर हो जाए तो उसका स्ट्रीमिंग जो है वो लाइफ लॉन्ग रहती है। मतलब कि खर्चा एक बारी करने के बाद कंपनी को पूरी लाइफ लॉन्ग इस बिजनेस से रिकरिंग इनकम आएगी। कंपनी का अब नेक्स्ट बिजनेस की मैं बात करूँ जो कि है जी स्टूडियोज। कंपनी ने पिछले एक साल के अंदर तकरीबन तकरीबन ऐसी ऐसी फिल्म्स, ऐसा ऐसा कंटेंट क्रिएट किया है जिसका आप हिसाब लगाएँगे तो आइडिया लग जाएगा कि ये भी एक ग्रेड ए लेवल का कंपनी का एसेट है। Reason being Gadar two movie इस स्टूडियो ने प्रोड्यूस करी थी और इंडिया की one of the highest grossing movie है इस साल की। आपको ना हमेशा ये नहीं चेक करना कि जी एंटरटेनमेंट का शेयर प्राइस तीस परसेंट डाउन है। आपको गूगल पे खुद अपने हाथ से कुछ चीज़ें सर्च करके चेक करनी है कि आने वाला फ्यूचर इस कंपनी का कैसा हो सकता है। नंबर वन चीज़ मेरे दिमाग में ये आती है कि इंडिया में वही कंपनीज में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम है जहाँ पे एक तो डेट का इशू है या फिर प्रमोटर का इशू है। इस केस के अंदर ना तो कंपनी के पास ऐसा कोई बड़ा डेट है जहाँ पे कंपनी कहीं ना कहीं जाके फंस जाए, या फिर कुछ ऐसा केस नहीं है कि कंपनी के एसेट्स में दम नहीं है और वैल्यूएशन इस टाइप की नहीं मिलनी चाहिए। मुझे एक ऐसा नंबर दिखाई देता है इस कंपनी के अंदर कि जिस कंपनी ने इंडिया के मीडिया सेक्टर के अंदर अराउंड 17-18 परसेंट का मार्केट शेयर बना के रखा हुआ है, उनके न्यू बिजनेसेस जैसे कि जी फाइव हो गया, जी म्यूजिक हो गया और जी स्टूडियोज हो गए, इन बिजनेसेस की अगर आप वैल्यूएशन लगा के देखें तो ये ऐसे ग्रोइंग बिजनेस हैं कि आपको समझ आ जाएगा कि पहले तो एक था हमारा जी जो कि एक केबल टीवी नेटवर्क के अंदर काफ़ी चैनल्स थे, लेकिन कंपनी ने बदलते दौर के अंदर अपने आप को ट्रांसफॉर्म भी करना शुरू किया और कंपनी ने अपनी हर ट्रांसक्रिप्ट के अंदर अपने न्यू बिजनेसेस के बारे में भी एक आपके बारे में व्यू दिए कि कंपनी का स्टेज इस टाइम किस लेवल पे है।
ये कंटेंट क्रिएशन का जो बिजनेस है, इसका सबसे मसालेदार बात ये होती है कि एक बारी कंटेंट क्रिएट करने के बाद अगर आपका कंटेंट अच्छे लेवल का क्रिएट हुआ है, इसकी ना स्ट्रीमिंग लाइफ लॉन्ग होनी है। आप चेक कर सकते हैं गानों के बिजनेस के अंदर, जैसे कि टिप्स इंडस्ट्रीज होगी, जैसे कि सारेगामा हो गए, इनके ना जो मल्टीपल बन रहे हैं ना वो ऐसे हैं कि 40 से 50 परसेंट के एबिटा मार्जिन में ये कंपनीज काम करती हैं, सारेगामा और टिप्स इंडस्ट्रीज। क्यों? क्योंकि एक बारी गाना आपने बना दिया, खर्चा आपने एक बारी कर दिया, उसके बाद अगर ये गाना बाय चांस सक्सेसफुल हो जाता है तो इसकी स्ट्रीमिंग लाइफ लॉन्ग होनी है और इंडिया की ऑडियंस जो है वो पूरे वर्ल्ड में है। तो आप ये हिसाब लगाइए कि आपका जो गाना है अगर सक्सेसफुल हुआ तो पूरे वर्ल्ड में ये गाना चलेगा, क्योंकि इंडिया की ऑडियंस आपने नोटिस किया होगा इंडिया के अलावा भी बाकी कंट्रीज में जो है, और वहाँ पे यूट्यूब बहुत एडिशनली आपको एक्स्ट्रा पैसे भी देता है। तो ये बिजनेस भी इनका कंपनी का इंटैक्ट है। कंपनी का जी स्टूडियोज के अंदर अगर आप चेक करें जो उन्होंने रिलीजेस निकाले हैं, Gadar two, king of Kotha, bro, ये ऐसे कंटेंट कंपनी ने क्रिएट करी है जिसको कंपनी ने अपनी मैनेजमेंट कॉन्फ्रेंस कॉल के अंदर बोला है कि सिंडिकेशन करके कंपनी इन कंटेंट्स को डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स में भी सेल कर सकती है और किया भी है। ये एक ऐसा ट्रांसफॉर्मेटिव हमारा स्टेप है जहां पे कंपनी ने अपने अच्छे कंटेंट को, सिंडिकेशन का मतलब ये हुआ कि आपने एक दूसरी ओटीटी प्लेटफॉर्म को अपना कंटेंट जो है वो एक, एक डील टर्म्स पे बेचा है। ये चीजें करने से आपको एक समझ में आ जाता है कि बिजनेस में ना कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम वहां होती है जहां पे डेट की दिक्कत हो, जहां पे ब्याज दरें इतनी ज्यादा हो जाए कि बिजनेस सस्टेनेबल ना बन रहा हो। ये कंपनी में तो ऐसा कोई प्रॉब्लम एरिया ही नहीं है। जस्ट because Soni को एक कॉर्पोरेट गवर्नेंस का इशू प्रमोटर में दिखा, तो प्रमोटर का स्टेक आप चेक करें कि कितना है। 3.99% के स्टेक के चक्कर में आप एक 100% की कंपनी को शॉर्ट कर दें और उसके शेयर प्राइस को तोड़ दें, गलत बात है। गलत बात इसलिए है क्योंकि इस कंपनी के एसेट्स को अगर आप वैल्यू करना शुरू करेंगे तो इंडिया के top three, top four media companies की अगर आप कंपनीज की बात करें तो जी का नाम तो आएगा ही आएगा। ये अगले पाँच साल दस साल में इसलिए मैं कह सकता हूँ कॉन्फिडेंस से, क्योंकि इनने जो जो जगहों में पैसा लगाया है डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर, जी फाइव के अंदर, जी म्यूजिक के अंदर, हर छोटे लेवल पे मूवीज भी क्रिएट कर रही हैं, ये बिजनेस में कोई गिरावट नहीं दिखाई दे रही, ये बिजनेस ग्रोइंग बिजनेस है। आप भी इन चीज़ों को नोटिस करना शुरू करें, शेयर प्राइस ऊपर नीचे होता रहता है। Thank you.